आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो, उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ The question is which of the following compound is used in visualization of DNA fragments in gel electrophoresis तो gel electrophoresis के दोरान DNA fragments को visualize करने के लिए कौन सा compound यूज किया जाता है एक्सा, क्लोरो, बेंजिन, सिल्वर, ब्रोमाइड, इथाइल, क्लोराइड, एन इथो, हमारा इथीडियम, ब्रोमाइड तो यहाँ पे हम gel electrophoresis के बात करें कि actually gel electrophoresis होता क्या है तो यहाँ पे जो हमारी DNA fragments है, उनको separate करेंगे तो fragments को separate करने का जो हमारा process है वो क्या कहलाएगा हमारा gel electrophoresis और यह जो हमारे DNA fragments है, यह separate होते हैं according to their size किसके according separate होंगे, अपने size के according separate होते हैं अब हमारा जो DNA fragments है, यह DNA molecule है, वो negative charge होता है तो यह किसके तरफ चाहेगा, positive charge की तरफ move करेंगे क्योंकि जो negative negative charge है, वो एक दूसरे को rebel करते हैं तो negative charge जो हमारा DNA है, वो positive charge की तरफ move करता है तो अब यहाँ पे हम DNA के sample को load करेंगे, यह हमारा positive ball है यह negative pole है, तो यह हमारी direction है DNA fragment की moments की, इसके तरफ positive charge की तरफ move करेंगे तो हमारे smallest fragment है, वो सबसे आगे move करते हैं, और जो largest fragment होगा, वो दीरे-दीरे move करेगा, obviously तो जो सबसे आगे फ्रेग्मेंट हमारा होगा वो हमारा smallest होता है और जो सबसे पीछे होगा वो हमारे largest फ्रेग्मेंट होगे तो इस तरह से हम size के basis पर फ्रेग्मेंट को separate करते हैं बट यह जो separated DNA fragment है जो हमारे fragments separate हो जाएंगे उनको हम सिर्फ staining के बाद ही देख सकते हैं जो हम compound use करते हैं वो है ethereum bromide and followed by the exposure और फिर हम उसको expose कराएंगे किससे UV radiation से तो जो हमारा chemical use किया जाता है वो ethereum bromide होगा जो कि fourth option में mention किया गया है Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भर होसा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप या whatsapp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर